तब से पहले इस चर्चा को कि शुरुवात मैं करता हूँ आप से अचारे प्रमोत कृष्णम, क्या आपको लगता है कि इस्तीफा तो दिया, लेकिन उस इस्तीफे का आदे से जादा भाग बहानों पर था, कुल मिलाकर दस बहाने थे, और उन दस बहानों में ये भी था कि हाँ, मैं हारा, उसकी जिम्मेदारी तो मेरी है, लेकिन संस्ताय भी हारी है इस देश के अंदर, सिस्टम भी हारा इस देश के अंदर, क्योंकि मैं और मेरी पार्टी नहीं जीती है, मैं और मेरा परिवार नही के स्तीफे पर आप तो एक महीने से रोज कहते थे के ये राहूल गांदी का स्तीफा जो है ये ड्रामा है ये नौटंकी है ये नाटक है ये वापिस ले लिया जाएगा और आज राहूल गांदी जी ने ये सिद्ध कर दिया है कि वह एक बड़े दिल के मालिक हैं और चीजों क नेताओं को और तमाम मैं तो कह रहा हूं अमिज जी आप भी इसमें शामिल हैं मतलब माफी मांगे सब लोग राहूल गांदी से माफी मांगे मैं यह निए निए उन पर हारने के बाद सवाल क्यों खड़े करें ते आप एक महीने से यह कह रहे थे अगर आप रहा है रहा है र कांग्रेस के लिए मुश्किल घड़ी है हम समझते हैं इस बात को अच्छे से बिल्कुल मैं कब कह रहा हूं खोशी की घड़ी है लेकिन इस देश में कॉंग्रेस पायटी का जो कंटिवूशन है आपका अटेक यह होता था बीजेपी का अटेक यह होता था गौरभाटिया कोंग्रेस परिवारवाद से मुक्त नहीं हो सकती कांग्रेस में परिवारवाद है राहूल गांदी ने इस्तीफा दे करके सिधह कर दिया के कंग्रेस पायटी इनट्रा परिवार कहा जाता ता उसमिक घडिति चाहिए उनके निरेना करना चाहिए और Key and Marks निरेंए निरेन लेकिन अचारेपर मुटकुष्ण मेरा पॉइंट यह है कि देश के सिस्टम पर सवाल खड़ा करके, अपने स्तीफे का बहाना लेकर राहूल गांधी क्या कहना चाहते हैं कि लोकतंत्र जो है वो सही नहीं है, लोकतंत्र में लोक सही नहीं है, क्या कहना क्या चाह रहे थे रा और तमाम चीजों को जो उनके अनुभम में आई उन पर भी सवाल था है। क्या इस धार्णा से ग्रस्त है कॉंग्रेस पार्टी एक सब्सक्राइब गांदी ने यह नहीं कहा कि इस देश का संविधान नहीं मानता मैं राहूल गांदी ने जो कमियां उनको नजर आई उन पर सवाल खड़े कियें तो क्या देश के सिस्टम पर सवाल खड़ा करना क्या कि इस मुतंतर की मरियादा के विप्रीथ है किया देश के संविधान का अपमान है जी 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 यह तो सेभानादी ने नहीं कहा हो पर से बेतर कॉंग्रेस को कोई नहीं समझेगा अब वो कॉंग्रेस में नहीं है उन्हेंने बगावत करी थी इसी विश्य पर क्योंकि राहूल गांदिया जैक्ष बनने हैं